So hello friends, welcome back to your channel. तो जैसे आप सबको पता है कि नीट का रिजल्ट तो अब आ गया है, अब आगे क्या करना है, तो ये Uttar Pradesh के लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाया है, Uttar Pradesh के स्टूडेंट्स के लिए और Uttar Pradesh के बीएससी नर्सिंग कॉलेजेस के लिए। बाहर के स्टेट्स वाले भी Uttar Pradesh के नर्सिंग कॉलेजेस में अप्लाई कर सकते हैं। पूरे वीडियो को ध्यान से देखिए, एक एक चीज मैंने डिस्कस कर दी है। अब इंपॉर्टेंट वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम जरूर कहेंगे हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे हमारा मोटिवेशन बने रहे और हम कनेक्टेड रहे, जैसे हम आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन दे सकें। तो आपको पता है नीट का रिजल्ट कल आ गया, सबके पास नीट का स्कोर आया होगा। अब नीट का जो रिजल्ट आया है आपने डाउनलोड भी कर लिया होगा, application number, date of birth, month, year डाल के, और आपके पास आपकी शायद मेल आईडी पे आपका स्कोर कार्ड भी आ गया है। अब स्टूडेंट से क्वेश्चन ये आ रहे हैं कि सर मेरा स्कोर कार्ड इतना आया है, मेरा नीट स्कोर इतना है, मेरी कैटेगरी मान लीजिए जनरल है, कोई कह रहा है मेरी ओबीसी है, कोई कह रहा है एससी एसटी है, और कोई कह रहा है ईडब्ल्यूएस है। तो कह रहा है मुझे क्या बीएससी नर्सिंग कॉलेज मिलेगा, मुझे बीएससी नर्सिंग कॉलेज कौन सा मिलेगा, कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, मेरा इतना स्कोर है मिल जाएगा। तो बहुत से कंफ्यूजन है। आइए इन सभी कंफ्यूजन को दूर कर देते हैं। सबसे पहले Uttar Pradesh के रिस्पेक्ट में, तो Uttar Pradesh में ध्यान रखिए, जब से Atal Bihari Vajpayee Medical University Uttar Pradesh ABVMU CET का जब से फॉर्म निकला है, तो ये बहुत चीजें क्लियर हो गई हैं कि Uttar Pradesh के जितने भी प्राइवेट, ध्यान रखिएगा प्राइवेट और गवर्नमेंट, प्राइवेट और गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस, ना कि यूनिवर्सिटी, उन सभी में जो एडमिशन होगा वो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट सेट के थ्रू ही होना है। आपको पता है आपने इसका फॉर्म भर दिया है, एडमिट कार्ड इसका अब दीपावली के बाद आएगा और दीपावली के बाद ही उसके अगले हफ्ते मान के चलिए इसका एग्जामिनेशन होना है। अब इसमें नीट का क्या रोल है? नीट का कोई रोल नहीं है। अब जब नीट का कोई रोल नहीं है तो नीट एग्जामिनेशन का इंपॉर्टेंस क्या है? देखिए इंपॉर्टेंस रहेगा, जिन्होंने नीट दिया है वो परेशान ना हो, बाद में शायद इसका इंपॉर्टेंस हो जाए। अभी क्या होना है? अभी ये होना है कि Atal Bihari Vajpayee Medical University का सेट का एग्जाम आपको देना है और इनके क्राइटेरिया के अनुसार आपको 50% मार्क्स लाने हैं। एग्जामिनेशन होना है, याद रखिए एग्जामिनेशन होना है सेकेंड वीक ऑफ नवंबर तक। एडमिट कार्ड भी दीपावली के बाद आएगा। आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे जाके एग्जाम देना है कंप्यूटर्स पे, और आपको 200 मार्क्स में 100 मार्क्स लाने हैं, मतलब 50% मार्क्स लाने हैं, जैसे किसी भी प्राइवेट में भी आपको एडमिशन मिल सके। फर्स्ट क्राइटेरिया। एग्जामिनेशन के बाद क्या होगा वो हम डिस्कस कर लेंगे कि कितने मार्क्स आए, रिजल्ट आया तो कितना बन रहा है, ये सब सेकंड टॉपिक है। अभी आपको Uttar Pradesh के स्टूडेंट क्या करना है, सिर्फ फोकस करना है ABVMU CET के एग्जामिनेशन पे, और इसमें कहीं नीट नहीं मांगा है, तो जितने प्राइवेट कॉलेजेस हैं नर्सिंग के और जितने गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस हैं सबकी एंट्री ABVMU CET के थ्रू होगी, नीट के थ्रू नहीं होगी। अब नीट की एंट्री कैसे होगी वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी आप सिर्फ ABVMU CET पे फोकस कीजिए। तो अब Uttar Pradesh के स्टूडेंट क्या करें? Uttar Pradesh में जो कॉलेज है जो कि नीट के थ्रू एडमिशन ले रहा है वो है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक है, BHU। तो आईएमएस BHU में नीट के थ्रू एडमिशन हो रहा है, ठीक है, और इसको ABVMU CET से कुछ लेना देना नहीं है। अब इसमें क्या है, इसकी नोटिस निकल आई थी, इसका वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूं, जिसमें बताया था कि क्या कितनी सीट्स अवेलेबल, देखिए 75 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है BHU में, और कैटेगरी वाइज यहाँ डिस्क्रिप्शन भी है आ, कि 31 सीट्स अनरिजर्व्ड की है, 20 ओबीसी की है, 11 सीट्स एससी की है, 6 सीट इसमें जो है एसटी की है, और ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी होती है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, उसकी 7 सीट्स अलग से रिजर्व्ड है, ठीक है। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अब इसमें समझ लीजिए नीट के थ्रू होना है। तो अब क्या होगा, बीएचयू की जो साइट है इस पे आएगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म, समझ लीजिए, और आपको वो फॉर्म भरना पड़ेगा। उस फॉर्म में आपको अपना नीट स्कोर डालना पड़ेगा अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, और उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग बनेगी मेरिट लिस्ट। अब उस मेरिट लिस्ट में जितने स्टूडेंट्स अपेयर होंगे उसमें जो अच्छे जो ऊपर रहेंगे मार्क्स में, नेचुरल बात उनका एडमिशन हो जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन बच्चे पूछेंगे कितना मार्क्स होना चाहिए सर, तो क्योंकि बीएचयू एक अच्छा इंस्टीट्यूट है तो अच्छा ही नीट का स्कोर वहां चलेगा। कैटेगरी वाइज बात करें सबसे ज्यादा जनरल का होगा, फिर ओबीसी का होगा, फिर एससी एसटी का होगा। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के मार्क्स ऑलमोस्ट बराबर रहेंगे। तो ये चीज क्लियर हो गई। तो उत्तर प्रदेश में क्या हुआ, ABVMU सब कुछ कवर कर रहा है, जो एकमात्र कॉलेज है, यूनिवर्सिटी हम कहेंगे, देखिए यूनिवर्सिटी है ये, तो ये एकमात्र यूनिवर्सिटी जो नीट कवर कर रही है वो है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। इसके लिए अलग से फॉर्म निकलेगा और आपको नीट का फॉर्म यहाँ पे भरना पड़ेगा, नीट के थ्रू यहाँ एडमिशन होगा सर्टिफाइड सीट्स के लिए। अच्छा, इसको जो है ऑल ओवर इंडिया लोग अप्लाई कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश वालों के लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है, ठीक है। Atal Bihari Vajpayee का जो इंस्टीट्यूट है या यूनिवर्सिटी जो है, इसमें जो है स्टेट वालों के लिए 85% सीट रिजर्व्ड है, आउटसाइड स्टेट्स के लिए 15% हो जाती है, ठीक है। प्राइवेट के लिए अलग अलग कॉन्सेप्ट हो जाते हैं, लेकिन बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में ऑल ओवर इंडिया से आपको फाइट करना है, ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट्स में डायरेक्टली अप्लाई कर सकता है, ऐसा नहीं कि स्टेट का कोई रिजर्वेशन है। ये चीज आपको क्लियर हो गई। तो पहला क्या हो गया, बीएचयू। सूचित करना चाहते हैं केजीएमयू का फॉर्म अभी तक नहीं निकला है, और इसकी वेबसाइट में देखिएगा, देखिए मैं एकदम साफ साफ दिखा रहा हूँ, KGMU dot O R G है ये। Entrance exam for BSc nursing dates to be announce shortly, ये चल रहा है, ठीक है। अब आप ये कह सकते हैं ये होगा कि नहीं होगा। देखिए यहीं पे इसी जगह पे एमएससी की भी डेट आई थी, एमएससी का एग्जाम हो चुका है एमएससी नर्सिंग का। तो इसका मतलब है कि एंट्रेंस एग्जाम BSC Nursing का होना है। इन्होंने कह दिया ABVMU CET से कोई लेना देना नहीं है, अगर होता तो अब तक नोटिस आ गई होती। और नीट के थ्रू भी अभी कोई इनका नोटिफिकेशन नहीं आया कि नीट के थ्रू एंट्री होगी। और यहाँ साफ साफ कह रहे हैं entrance exam for BSc nursing dates to be announce shortly. तो केजीएमयू के लिए आप क्लियर हो गए। अब केजीएमयू ABVMU CET से क्यों नहीं हो रहा है? इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि ये यूनिवर्सिटी है, किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी, तो यूनिवर्सिटी अपना एग्जामिनेशन कंडक्ट करा सकती है। तो इसका होना है एंट्रेंस एग्जामिनेशन, प्रोबेबिलिटी यही है। अब अगर नीट मांग लिया इन्होंने बाद में तो बात की बात है, लेकिन अभी तक एंट्रेंस एग्जामिनेशन की बात हो रही है, ABVMU CET का लेना देना नहीं है इसमें, ठीक है। अब बात आती है एक और इंस्टीट्यूट की जिसका नाम है college of nursing UP Uttar Pradesh university of medical sciences, Saifai, CP NET जो कराता था। अब सीपी नेट होता रहा है, सीपी नेट के थ्रू अब पैरामेडिकल और नर्सिंग एडमिशन मिलता था सैफई में। अच्छा इंस्टीट्यूट है ये भी, अच्छी यूनिवर्सिटी है। अब क्या है, यहाँ का भी ABVMU CET से भी कोई एफिलिएशन नहीं दिखाया गया। क्यों? यूपीयूएमएस है ये, मेडिकल साइंस की यूनिवर्सिटी है ये, ठीक है। तो मेडिकल यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी होने की वजह से इस पे भी एडमिशन हो सकता है ये अपना ही एंट्रेंस कराएं, अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं है नीट के थ्रू, ठीक है। तो अभी इसकी भी कोई क्लियरेंस नहीं है। तो अब मेन मेन बातें क्या हो गई, अब आखिरी में देखिए कंक्लूड कर देते हैं। नीट का स्कोर आपका आया है, बहुत अच्छी बात है। अगर Uttar Pradesh में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, Uttar Pradesh में अगर नीट स्कोर थ्रू एडमिशन लेना है तो बेस्ट है आपके लिए Banaras Hindu university. All over India आपको फाइट करना पड़ेगा, ठीक है। वहां आपकी जो मेरिट बनेगी वैसे एडमिशन होगा। ओके, 75 सीट्स वहां पे अवेलेबल है। KGMU में कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है और कह रहा है कि एंट्रेंस एग्जामिनेशन कराएगा। UPUMS का भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, कॉलेज ऑफ नर्सिंग सैफई का, और इसका क्या होगा अभी नहीं पता। हाँ, ये जरूर पता है कि Atal Bihari Vajpayee Medical University सभी प्राइवेट और गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेजेस के एंट्रेंस अक्वायर कराएगी और इसमें नीट स्कोर नहीं मांगा गया है, ठीक है। अब ये बात आएगी नीट स्कोर सर हम दिल्ली में अप्लाई करना चाहते हैं, उत्तराखंड में अप्लाई करना चाहते हैं, बंगाल किसी कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं। जी हाँ, जहां पे मांगा गया है नीट स्कोर, जैसे दिल्ली कॉलेज मांगा गया है, वहां आप अप्लाई करेंगे उस नीट स्कोर से। एक चीज और ध्यान रखिएगा, अगर दिल्ली स्टेट की मान लीजिए कोई कॉलेज है तो वहां पे जो एडमिशन होगा, अगर वहां दिल्ली वालों के लिए कुछ रिजर्वेशन होगा, आपके लिए कम होगी सीट्स, ठीक है। तो वहां फिर कंपटीशन टाइट हो जाएगा। लेकिन जैसे BHU है, इसमें ऑल ओवर इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं, जैसे जिपमेर है जो जैसे ऑल ओवर इंडिया वाले जहां अप्लाई कर सकते हैं, तो वहां ये दिक्कत नहीं आती, लेकिन कॉम्पिटिशन वहां भी टफ हो जाता है। तो आउटसाइड स्टेट की बात करें तो आपको कम्पीट करना पड़ेगा आउटसाइड स्टेट के कोटे के साथ, मतलब 15% सीट्स मिलेगी, या ऑल ओवर इंडिया के साथ आपको कम्पीट करना पड़ेगा। Uttar Pradesh में आपको नर्सिंग करनी है तो अटल बिहारी वाजपेयी के थ्रू कीजिए, या BHU में नीट के थ्रू कीजिए, या KGMU या CPNET का वेट कीजिए। तो बने रहिए हमारे चैनल साथ, हमने सारी कंफ्यूजन आपकी दूर करने की कोशिश की है। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए आपको क्या प्रॉब्लम्स है। हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। बने रहिए हमारे चैनल साथ। Thank you very much and best of luck.